हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं Chef Ashok स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल को।
तो आज मैं आपको बताऊंगा हलवाई स्टाइल बारीक वाली boondi ke laddu घर पे कैसे बनाएं और एकदम इजी तरीका बताने वाला हूं। इस तरह से आप laddu बनाएंगे, टेस्टी तो बनेंगे बनेंगे, एकदम सॉफ्ट बनेंगे अंदर से। और laddu देखिए कितने नरम laddu हमारे बनके तैयार हुए हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे बेसन चाहिए होगा। तो तीन सौ ग्राम यहाँ पे मैंने बेसन लिया है, मोटा बेसन या बारीक बेसन जो भी आपके पास हो यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपने पानी लेना है। तो जितना मैंने बेसन लिया था उतना ही भर के मैंने पानी का बॉल लिया है। पानी आपने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके डालना है ताकि बेसन के लम्स ना बने जब हम बेसन को मिक्स करें। और ये देखिए बिस्कर की सहायता या हाथ की सहायता से आपने बेसन को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेना है। तो आधा बॉल मैंने पानी का इसमें डाल दिया था। जो बचा हुआ पानी है थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएं और बेसन को अच्छी तरह से मिक्स करते जाएं। तो कम से कम चार से पाँच मिनट तक आपने बेसन को इसी तरह से घुमाते रहना है, अच्छी तरह से इसको फेंट लेना है। तो इस तरह से एक गोल बना लीजिए। अब जो पानी बच गया था वो भी इसमें ऐड कर देते हैं। तो देख सकते हैं पूरा एक बॉल मैंने बेसन का लिया था, एक बॉल इसमें पानी का ऐड किया है। जो कंसिस्टेंसी है थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी रखनी है आपने laddu बनाने के लिए, पतला घोल नहीं बनाना है, घोल आपका थिक होना चाहिए तभी laddu एकदम परफेक्ट बनेंगे। और इसके बाद आपको झारा चाहिए होगा, बट झारा नहीं हो तो आपके पास ऐसा प्लास्टिक का बॉक्स होगा, उसमें आपने छोटे छोटे होल करने हैं। देखिए मेरे पास यहाँ पे कील है, इसको हल्का सा गर्म करेंगे और गर्म करके इसमें ना छोटे छोटे होल कर लेंगे। अगर आप motichoor laddu बना रहे हैं तो आप सुई से भी इसमें होल कर सकते हैं, बिल्कुल बारीक होल करने हैं, जितने बारीक कर सकते हैं, ज़्यादा मोटे होल नहीं करने हैं, नहीं तो मोटे वाली बूंदी बन जाएगी। ये देखिए देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारे बॉक्स में छोटे छोटे होल कर दिए हैं। और इसके बाद आपने ना ऑयल को यहाँ पे गर्म कर लेना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है, ज़्यादा गर्म गर्म तेल में नहीं डालना है, नहीं तो बूंदी ना जल जाती है। देखिए थोड़ा सा इसमें आपने बैटर डालना है और जो पैकिंग बॉक्स है उसको आपने ना कढ़ाई के ऊपर ज़ोर ज़ोर से इस तरह से पटकते रहना है। इस तरह से ज़ोर से पटकेंगे तो बूंदी ना अपने आप ही निकलती जाएगी। और अगर आपका बैटर पतला होगा तो उससे क्या होगा, उससे ना बैटर बहुत ही जल्दी कढ़ाई में गिरना शुरू हो जाएगा और उससे आपकी बूंदी कम बारीक नहीं बनेगी। तो देख सकते हैं कितनी बारीक हमारी बूंदी बनके तैयार हुई है। अगर आप इससे थोड़ी मोटी बूंदी बनाना चाहते हैं तो थोड़े से बड़े होल कर सकते हैं। और इसके बाद आपने बूंदी को ज़्यादा पकाना तो होता नहीं है क्योंकि बारीक बूंदी होती है, बहुत ही जल्दी पक जाती है laddu बनाने के लिए। और बूंदी को आप छन्नी की सहायता से इस तरह से निकाल लीजिए। अगर आप दस से बारह पीस बनाना चाहते हैं, डेढ़ सौ ग्राम बेसन लीजिए, उससे आपके दस से बारह laddu बनके तैयार हो जाते हैं। अब इसी तरह से सारी की सारी बूंदी बना लेनी है। देख सकते हैं इस डब्बे से मैंने कितनी सारी बूंदी बना ली है। मुझे लगभग पच्चीस से तीस मिनट लगे हैं क्योंकि पैकिंग बॉक्स थोड़ा सा छोटा था और उससे जो बैटर है बहुत ही आराम से निकल रहा था। तो देख सकते हैं कितनी बारीक हमारी बूंदी बनके तैयार हुई है। इससे आप motichoor laddu भी आसानी से बना सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने चार सौ ग्राम चीनी ली है, तीन सौ ग्राम बेसन का यूज़ किया था, तो चार सौ ग्राम आपने चीनी का यूज़ करना है laddu बनाने के लिए। और एक मैंने कढ़ाई ली है स्टेनलेस स्टील की, इसमें चीनी ऐड कर देते हैं। अब जितनी आपने चीनी ली है ना उससे डेढ़ गुना ज़्यादा आपने इसमें पानी ऐड करना है। एक कप चीनी ली होगी, डेढ़ कप पानी डाल दीजिए। गैस की फ्लेम यहाँ पे हाई कर देते हैं और हाई फ्लेम में आपने चीनी को पकाना शुरू कर देना है ताकि चीनी जल्दी से मेल्ट हो जाए और जल्दी से इसमें बॉयल भी आ जाए।
तो देख सकते हैं चीनी यहाँ पे बॉयल हो चुकी है। अब आपने इसको ना दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम में पकने देना है और थोड़ा सा आप इसमें इलायची पाउडर डाल दीजिए। डेजर्ट में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इलायची पाउडर का। थोड़ा सा keabra water भी मैंने इसमें ऐड किया है। अब हलवाई लोग फूड कलर का यूज़ करते हैं लड्डू बनाने के लिए, तो थोड़ा सा मैंने इसमें orange red food colour use किया है। आप येलो फूड कलर डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं इसमें। और आपने ना चाशनी को तीन से चार मिनट तक यहाँ पे पका लेना है। जैसे चाशनी थोड़ी देर पक जाएगी तो आपने यहाँ पे तार वगैरह नहीं बनानी है, थोड़ी पतली चाशनी रखनी है, क्योंकि जब हम इसमें बूंदी ऐड करेंगे वो चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेती है। इसके बाद आपने बूंदी ऐड कर देनी है और जब आप बूंदी बना के रखते हैं ना तो आपने ना पेपर ज़रूर लगाना है उसके नीचे, क्योंकि बूंदी के अंदर जो ऑयल होता है वो पेपर सोख कर लेता है। और इसके बाद गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। बूंदी को आपने कम से कम ना तीन से चार मिनट तक पका लेना है, ताकि बूंदी एक तो चाशनी को ऑब्जर्व कर ले, दूसरा बूंदी एकदम सॉफ्ट हो जाए, तभी आपके लड्डू अच्छे बन पाएंगे। और इसके साथ थोड़े से आप यहाँ पे melon seed डाल दीजिए। ये जो मगज है ना, boondi ke laddu जब हम खाते हैं ना, इनका बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। और देख सकते हैं बूंदी यहाँ पे ड्राई हो चुकी है थोड़ी सी और सारी की सारी चाशनी को इसने अब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसके बाद आप बूंदी को ना कढ़ाई में ही बिखेर दीजिए या फिर आप इसको किसी ट्रे में निकाल लीजिए ताकि ये जल्दी से ठंडी हो जाए। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको ट्रे में निकाल लिया और बूंदी जो है थोड़ी गुनगुनी हो चुकी है। इसके बाद आपने इसमें थोड़ा सा ना desi ghee ऐड करना है। तो दो छोटे चम्मच मैंने इसमें देखिए desi ghee ऐड कर दिया है। इनसे desi ghee से लड्डुओं में एक अच्छा टेस्ट आता है। और इसके साथ में ना थोड़ा सा honey ऐड करेंगे। honey डालने से क्या होगा, जो चाशनी होती है ना केवल जम जाती है लड्डुओं में, उससे वो जमेगी नहीं, आपके लड्डू सॉफ्ट ही रहेंगे। और घी और honey को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं बूंदी के साथ में। हलवाई लोग इसमें ग्लूकोज वगैरह भी डालते हैं, उससे लड्डू ना सॉफ्ट रहते हैं खाने में। तो ये देखिए घी और यहाँ पे मैंने honey को मिक्स कर लिया है। अब इसके बाद आपने ना जब ये गुनगुनी रहेगी चाशनी, इसको आपने इस तरह से मैश कर लेना है, क्योंकि थोड़ी बहुत बूंदी ज़्यादा ही मोटी रहती है। जब आप इसको मैश कर लेंगे एक तो अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी और आपके लड्डू में अच्छी शेप आएगी। देखिए बूंदी को अच्छी तरह से मैंने मैश कर लिया है। अब इसके आपने लड्डू बनाने हैं। तो ये देखिए इस तरह से जब आप इसको मैश करेंगे आपके लड्डू ना अच्छी तरह से बन जाएंगे। और इस साइज में आप ना लड्डू बना के तैयार कर दीजिए। अब इसी तरह से सारे के सारे लड्डू आपने बना के तैयार कर लेने हैं। garnish में आप इसके ऊपर थोड़ा सा pista लगा सकते हैं और इनको सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.